Hello friends, CA Abhishek Zaware here, welcome to my YouTube channel. ये चैनल हमने कॉमर्स के स्टूडेंट्स को थोड़ा सा एजुकेट करने के लिए बनाया है। बहुत सारा प्रैक्टिकल नॉलेज आपको यहाँ पे मिलेगा। सिर्फ आपसे एक रिक्वेस्ट है, आप ये वीडियोस थोड़े लेंदी है, आप उनको एंड तक देखना, आप आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर करना, नीचे कमेंट्स लिखना, कुछ डाउट्स आ गए तो मैं आपको वहां पर रिप्लाई दे सकूं। बट कृपया करके वीडियोस को एंड तक देखना और ये चीजें आप खुद भी एक्सेल पे या बाकी सॉफ्टवेयर पे वर्कआउट करके देख लेना। I hope you will enjoy. Do give your feedback by your comments below and share with your friends. Thank you.
Hello friends, welcome to the first video of YouTube channel. Today we are gonna discuss something raw, which is gonna take information on bare sources and then calculate a return for Infosys Limited. Objective यहां पर यह है कि इंटरमीडिएट सीए इंटरमीडिएट के जो बच्चे हैं उनको बोनस शेयर्स और स्प्लिट की वजह से शेयर प्राइस पे क्या इंपैक्ट होता है और उससे रिटर्न कैलकुलेट कैसे करना है वो समझ ले। फाउंडेशन के बच्चे कृपया इस वीडियो को मत, मत देखिए, नहीं समझेगा, इंटर या फाइनल समझ सकते हो। तो ऑब्जेक्टिव क्या है, जब भी कंपनी बोनस शेयर्स डिक्लेयर करती है या स्प्लिट होता है तो शेयर प्राइस पे उसका इंपैक्ट क्या आता है वो समझना है और हमें रिटर्न्स कैसे कैलकुलेट करने हैं उसके बाद वो समझना है और इसके लिए हमें एक्सेल का हेल्प लेना है। पहले कुछ बेसिक, जब भी कंपनी बोनस शेयर्स डिक्लेयर करती है या शेयर स्प्लिट होता है, कंपनी की जो टोटल वेल्थ है उस पे कोई इंपैक्ट नहीं आता है। That wealth is called as what? Market capitalization of company. तो market cap of the company remains same after bonus as well as before bonus, या बिफोर स्प्लिट, आफ्टर स्प्लिट। तो मार्केट कैपिटलाइजेशन सेम है लेकिन पर शेयर प्राइस डिक्लाइन होती है और उसकी वजह से हमें रिटर्न कैलकुलेशन में थोड़े से एडजस्टमेंट्स करने पड़ते हैं। तो हम जो एग्जांपल लेने जा रहे हैं वो है इंफोसिस का। बहुत बार इंफोसिस ने बोनस दिया है और स्प्लिट ऑफ शेयर्स भी किया हुआ है। तो अज्यूम करो इंफोसिस का इंफोसिस का लिस्टिंग 1993 में हुआ था, तो 1993 से लेके आज तक 2023 तक हमें अगर डेटा मिल पाए इंफोसिस के शेयर प्राइस का और स्प्लिट के ट्रांजैक्शंस का और बोनस के ट्रांजैक्शंस का, तो हम रिटर्न कैसे निकालें वो हमें समझना है। तो पहले मैं क्या करूंगा, बेयर सोर्सेस से मैं डेटा पुल करूंगा, आपके सामने टाइम लगेगा। It is not a typical video where data is already downloaded और calculations are already done and just I am showing you calculations. तो कृपया करके इसको डिटेल एंड तक देखना, लोगों के साथ शेयर करना और क्या बोलना था, सब्सक्राइब करना, लाइक करना। जरा बोलो, वीडियो में जाएगा फिर वो।
लाइक बटन करो, हाँ, bell press, bell icon press करो और आपके जैसे लाइक माइंडेड लोगों को, सीए करने वाले लोगों को स्प्रेड करिए ताकि ये फ्रैटर्निटी के अंदर स्मार्टनेस डेवलप हो जाए। तो चलिए हम आते हैं अलग-अलग सोर्सेस की तरफ। Look at it. तो पहले मैं जा रहा हूं डेटा कलेक्ट करने के लिए। किसका डेटा मुझे कलेक्ट करना है? इंफोसिस का। अब पहले इंफोसिस की जो एक्चुअल शेयर्स ट्रेड हुए हैं स्टॉक एक्सचेंज पे, उनकी प्राइसेस मुझे डाउनलोड करनी है। कहां से डाउनलोड करूंगा मैं? बीएसई, गूगल सर्च करना है BSE historical data, raw source है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का। सर्च हो गया, हाँ, बीएसई हिस्टोरिकल डेटा, हाँ यहां पर आ गया हिस्टोरिकल डेटा बीएसई, उसके ऊपर क्लिक करना है आपको। तो यहां पर स्टॉक प्राइसेस का डेटा, इंडेक्स नंबर का डेटा, एक्चुअल जो डेटा था उस दिन वो अनफिल्टर्ड रॉ डेटा आपको मिलेगा। तो हमें देखना है इक्विटी, इंडाइसेस नहीं देख रहे हम, इंडेक्स नंबर नहीं देख रहे हम, इक्विटी शेयर देख रहे हैं। कौन सा शेयर देख रहे हैं बच्चों आज हम? इंफोसिस। सो इक्विटीज के अंदर आपको चाहिए historical stock prices by security and period. तो हम सिक्योरिटी सिलेक्ट करेंगे, कंपनी एंड टाइम पीरियड भी डालेंगे। So I click on historical stock prices. तो इक्विटी, पहले कंपनी का नाम आप टाइप कर सकते हो, मैंने टाइप कर लिया, क्या है? इंफोसिस, ठीक है। इंफोसिस कौन से डे से मुझे चाहिए? लगभग लगभग 1993, 2013 मैंने सिलेक्ट किया पहले, फिर वो पीछे जाता है 2003, नसीब खराब है क्या? हाँ है पहले 1993। इंफोसिस का लिस्टिंग तो 1993 में हुआ था, पुणे से ही ये कंपनी शुरू हुई थी, मतलब जो शुरुआत थी उनकी। तो हमने क्लिक किया है ना, ओ शिट वापस गया, ठीक है। So let me just select a date again, वो स्टेप बाय स्टेप जाना पड़ रहा है। तो मैं 1991 सिलेक्ट करके रखता हूं, तब से तो डेटा मिलेगा नहीं अपने को। फर्स्ट मार्च नाइनटीन नहीं, 1990 तब तो था नहीं, लेकिन सिलेक्ट करने में अपना क्या जाता है, से लेके आज तक। आज तारीख है 2 मार्च 2023। आप बाद में वीडियो देख रहे हो तो returns calculations can undergo a change. मैं क्लिक करता हूं सबमिट के ऊपर, ये डेटा आ गया फर्स्ट मार्च 1990 से। अब सच में 1990 नहीं है, जब से अवेलेबल है तब से डेटा देगा। अभी स्टॉक एक्सचेंज पे 1995 से ही डेटा है, वेबसाइट पे पुराना डेटा अवेलेबल नहीं है, हम कुछ नहीं कर सकते। इंफोसिस का शेयर जितना मेरे को याद है 95 रुपीज पे लिस्ट हुआ, मतलब इशू किया गया था। इशू प्राइस वाज 95 आईपीओ के अंदर, एंड उसका लिस्टिंग जो हुआ था वो पहले दिन ही 145 के लगभग इंफोसिस का लिस्टिंग हुआ था। तो वो डेटा तो अपने पास अवेलेबल नहीं है, तो डाउनलोड करेंगे डेटा को पहले। कहां से डाउनलोड करेंगे? यहां पे बॉटम में आना है और ये बोलता है kindly download the data in CSV. CSV is a comma separated value. वो आप एक्सेल पैकेज के अंदर ले सकते हो, लेकिन याद रखना जब भी कोई सीएसवी का एक्सेल शीट रहता है तो उसमें मल्टीपल शीट्स सेव नहीं होते हैं। मैं अभी डाउनलोड करूंगा, देखो डाउनलोड करके ये इन्फोसिस का कोड है five double zero two zero nine, ये मैं ओपन कर रहा हूं। तो एक्सेल का दिमाग भी आपका बढ़ेगा धीरे धीरे। डाउनलोड हो रहा है। अब ये शीट है, एक्सेल का फाइल है, वर्कबुक, उसके अंदर ये एक शीट है। आपने और एक शीट ऐड किया और उसको कंट्रोल सेव किया तो सेव नहीं होगा क्योंकि अभी वो सीएसवी फॉर्मेट में, कौन सा फॉर्मेट है उसका? तो पहला चीज, कोई भी सीएसवी फाइल पे जिंदगी में कभी भी काम करोगे, आर्टिकलशिप में हो आप या सीए बनने के बाद कभी भी काम कर रहे हो, पहले फाइल को सेव करो एक्सेल के फॉर्मेट में। फाइल सेव करने के लिए कंट्रोल एस दबाओ या एफ ट्वेल्व दबाओ। एफ ट्वेल्व दबा के सेव एज कर रहा हूं मैं। Let's say मैं यहां पर इस फाइल को अभी टेम्पररीली मैं डेस्कटॉप पे सेव कर रहा हूं। इधर देखो फॉर्मेट है, फॉर्मेट क्या है बच्चों? सीएसवी। सीएसवी की जगह पे मैंने क्या सिलेक्ट किया? एक्सेल वर्कबुक, और मैं उसका नाम दे रहा हूं इन्फोसिस बोनस इश्यू और इन्फोसिस रिटर्न्स कैलकुलेशन। ठीक है, तो मैंने फाइल को पहले सेव किया एक्सेल फॉर्मेट के अंदर। अब बहुत सारा डेटा देगा आपको 1995 से। अब ये जो प्राइस रहती है ना यहां पर इस फाइल के अंदर, देखते हैं पहले क्या क्या डेटा है। ये डेट दिखाई नहीं दे रहा है because display increase करना है, कॉलम का विड्थ मैंने इंक्रीज किया। सेकंड मार्च, आज का ओपन प्राइस क्या था इन्फोसिस का? 1489, आज का हाई प्राइस 1489 था, लो प्राइस 1467 था, क्लोजिंग 1472 पे हुआ है। और weighted average price, quantity into price plus quantity into price plus quantity into price, जितने भी ट्रेड्स हुए हैं सारे ट्रेड्स का क्वांटिटी इनटू प्राइस का summation, so summation of quantity into price divided by summation of quantity is weighted average price. तो आज इन्फोसिस का वेटेड एवरेज प्राइस था 1474। कितने शेयर्स ट्रेड हुए हैं? सो 2,39,000 शेयर्स ट्रेड हुए हैं। सो ये डेटा को मैं थोड़ा सा रैप करता हूं तो ताकि दिखाई दे। Number of shares that are traded, number of trades orders, that is number of trades are 23,212. Total turnover जो हुआ है इन्फोसिस का, that is, uh, let's say I will put a comma here, 35 crores 29 lakh 20,271, which is basically number of shares into basically weighted average price. हम क्रॉस चेक करते हैं, देखो ये नंबर ऑफ शेयर्स है multiplied by what? Weighted average price. Match हो गया क्या? दिखा क्या तुमको, समझा क्या? तो कितने शेयर्स ट्रेड हुए आज? 2,39,000 into weighted average price is your total turnover. So 35 crore का माल आज बिका है, लेकिन डिलीवरी जो होगी वो not necessary 35 crore की होगी। डिलीवरी मतलब ट्रेड हो गया, लेकिन बहुत सारे लोग इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं। मतलब क्या, शेयर खरीदते हैं सुबह, दोपहर में बेचते हैं, या सुबह बेचते हैं दोपहर में खरीदते हैं, तो वो उनके डीमैट अकाउंट में नहीं एंट्री होती है उससे। तुमने खरीदा सुबह और दोपहर में बेच दिया, तुम्हारे डीमैट अकाउंट में शेयर आएगा ही नहीं। तो नंबर ऑफ डिलीवरेबल क्वांटिटी, आज का क्वांटिटी आ चुका है। Deliverable quantity is 1,76,480 shares out of two lakh.
39,000. So 73% is a deliverable quantity. जितना डिलीवरेबल क्वांटिटी ज्यादा है उतना अच्छा। क्यों? That shows a strength of the people who are trading in the market, कि वो शेयर खरीदने के लिए उनके डीमैट अकाउंट में लेने के लिए तैयार है। Spread, that is a gap between high and low, so high price and low price. Spread between close and open, that's a spread. Spread means difference. तो बच्चों देखो, मैं सिर्फ टिपिकल यूट्यूब वीडियो जैसा नहीं बना रहा हूं इसको, क्यों कि जैसे आपको एक्सप्लेन किया या आपने लाइक करो थंब करो, वो नहीं। ये टिपिकल बेयर सोर्सेस से नॉलेज गैदर करने की आप कोशिश करिए। ये प्रोसेस लेंथी होता है, टाइम कंज्यूमिंग होता है और बोरिंग भी हो सकता है आपके लिए। और आप जल्दी छोड़ के नीचे जो आपको कोई मोहतरमा दिख रही है वो मोहतरमा पे आप क्लिक कर सकते हो यूट्यूब देखते देखते। मोहतरमा दिखती होगी ना आपको, depending on what you kind of content you search. So तो वो मोहतरमा की तरफ मत जाइए, यहां पे आइए और लाइक करिए, हैं। तो ये डेटा है अपने पास। ये डेटा कब तक है? देखो डेटा है 1995 से लेके डेटा आ चुका है, ठीक है। तो अपने को ये जो प्राइस रहती है ना बच्चों, यहां पर जो क्लोजिंग प्राइस दिखाई देगी, that is actual traded price, that is actual traded price. तो मैं क्या करता हूं, अभी बाकी डेटा मुझे चाहिए नहीं अभी राइट now, सो मैं क्या करता हूं, सारे कॉलम्स को डिलीट कर रहा हूं, मैं सिर्फ क्लोजिंग प्राइस लेने वाला हूं। I am ignoring what all other columns, है ना। या एक सेकंड, मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं, ओपन प्राइस भी रखता हूं। बहुत सारे लोगों को टिपिकली सीए करते हैं ना, तब लगता है closing stock is gonna be opening stock. Closing stock of 22-23 is opening stock of 23-24. तो closing price of 1st March 1496 should be opening price of third, 2nd March. No, close price and open price same नहीं है। क्यों भाई? अगले दिन मार्केट के अंदर नया न्यूज आता है तो अगले दिन नए प्राइस से ट्रेडिंग शुरू हो सकता है ना। So it's not like opening stock and closing stock. तो अब मैं ये इसको ठीक है रहने दो। अब देखो मैं क्या कर रहा हूं, पहले कंपनी ने कब कब बोनस दिया है और कब कब स्प्लिट किया है वो ढूंढेंगे हम, वेबसाइट, स्टॉक एक्सचेंज के वेबसाइट से या मनी कंट्रोल या कहीं से ढूंढेंगे, लेकिन मेरे को वो डेट 2 मिनट में पता चलेगा। कैसे? एक्सेल है अपने पास। तो देखो मैं यहां पर टॉप रो को फ्रीज कर रहा हूं सिर्फ, ताकि मेरे को कॉलम दिखते रहे। तो मैं यहां पर फ्रीज पेन्स में जा रहा हूं, व्यू फ्रीज पेन्स, तो फ्रीज पेन, तो फ्रीज हो गया, टॉप रो फ्रीज हो गया और एक कॉलम लेफ्ट का फ्रीज हो गया। और मैं इसको फिल्टर लगा रहा हूं, फिल्टर, ठीक है, समझा filter, alt D F F या डेटा के अंदर जाके आप फिल्टर लगा सकते हो यहां पर।
अब मैं क्या करने वाला हूं, यहां पर एक चीज निकालने वाला हूं। ओ, पहली चीज सबसे इंपॉर्टेंट, डेटा डिसेंडिंग ऑर्डर में सॉर्टेड है। सेकंड मार्च लेटेस्ट डेटा पहले है, मेरे को क्या चाहिए, सॉर्टिंग असेंडिंग ऑर्डर में चाहिए, पुराना डेट मुझे सबसे पहले चाहिए। तो क्या करूंगा, मैं डेटा को सिलेक्ट करूंगा ऐसे और डेटा में जाके सॉर्ट है, सॉर्ट पे मैं क्लिक किया, I want to sort data by date, date oldest date पहला चाहिए, न्यूएस्ट डेट बाद में चाहिए। तो सॉर्ट हो गया, दिख रहा है 1995। अभी आप देखोगे यहां पे प्राइस चेंज ही नहीं हुआ है कुछ, क्यों शुरुआत में वॉल्यूम उस जमाने में बहुत कम रहेगा, इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग उतना ज्यादा नहीं था, नंबर ऑफ ट्रेडर्स मार्केट के अंदर बहुत कम थे, ठीक है, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूं यहां पर, percentage change in price that day, percentage change I can calculate that day's opening and that day's closing, और I can calculate closing of that day and closing of the previous day. It's better to calculate day to day. तो मैं ओपनिंग प्राइस को क्या करने वाला हूं, इग्नोर कर रहा हूं अभी। देखो वो सेकंड मे का तो मैं नहीं निकाल रहा हूं, ऑब्जर्व करो मैं क्या कर रहा हूं। थर्ड मे का मैं परसेंटेज चेंज कैसे निकाल रहा हूं, थर्ड मे का जो क्लोजिंग प्राइस है माइनस what, second मे का closing price. You are gonna go mad now, now the Excel and the work starts, divided by second May price. तो मैंने क्या किया, third May minus second May divided by second May. आगे आंसर, मैं इसको सिर्फ फॉर्मेट में जा रहा हूं होम के अंदर और इसको फॉर्मेट सिलेक्ट कर रहा हूं परसेंटेज और दो डिजिट बढ़ा रहा हूं। तो उस दिन इन्फोसिस 2.22% गिर गया था as compare to previous days price. समझा आपको सबको? 2.22% इन्फोसिस गिरा था और उस फॉर्मूला को नीचे कॉपी करना है तो जस्ट डबल क्लिक करो उसके ऊपर, फॉर्मूला क्या हो गया नीचे आपका कॉपी हो गया। अब लॉजिकली मुझे बोलो, कोई इन्फोसिस जैसा शेयर है ऐसा चालीस टका पचास टका गिरना चाहिए क्या? नहीं गिरना चाहिए, लेकिन गिरेगा बोनस की वजह से। आप बोलेंगे, आप बोले कैसे सर? मैंने इन्फोसिस का एक शेयर का प्राइस let's assume हजार रुपया चल रहा है अभी। कितना चल रहा है एक शेयर का प्राइस? हजार। एक के लिए मैंने एक बोनस दे दिया, एक के लिए क्या किया, एक बोनस दे दिया, मतलब एक शेयर का जो प्राइस है वो अब क्या हो जाएगा, दो शेयर्स पे स्प्रेड हो जाएगा, तो शेयर की प्राइस हो जाएगी 500। यहां पर बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की वेबसाइट से जो डेटा आता है वो रॉ डेटा रहता है, एक्चुअल डेटा रहता है ट्रेड का। तो पिछले दिन का प्राइस था 1000, अगले दिन का प्राइस दिखेगा तुमको 500, तुमको लगा अरे बाप रे पचास परसेंट डिक्लाइन हो गया। सच में वो पचास परसेंट डिक्लाइन नहीं है, तुम्हारा वेल्थ डिक्लाइन नहीं हुआ, नंबर ऑफ शेयर्स तुम्हारे बढ़ गए। पहले एक शेयर था 1000 का, अब दो शेयर हो गए 500 के। ठीक है, तो अब मुझे क्या करना है, मुझे ढूंढना है कौन से डेज को इन्फोसिस ऐसा 40-50% गिरा था। कैसे ढूंढेंगे हम? ये फिल्टर लगा रहा हूं मैं वापस, फिल्टर कॉल हटा दिया, फिल्टर वापस लग गया। Percentage change in a price, okay, इस दिन का परसेंटेज चेंज मैं वहां से निकलता हूं, this minus this divided by, और डायरेक्टली टाइप ही करता हूं जीरो परसेंट, जीरो है ना वो, तो स-, मैं देखो यहां पर करो, are you gonna go mad? देखो अबे साला इन्फोसिस 74% डिक्लाइन हुआ। ये कोई स्मॉल कैप भंगार कैप स्टॉक नहीं है जो 74% एक दिन में गिर जाए। इन्फोसिस है यार, वो लार्ज कैप स्टॉक है 52%। तो ये जो है ना, इनको मैं सिलेक्ट कर रहा हूं सारे आइटम्स को। These are gonna be dates. 26% might be the reason, that might be genuine reason also. 26, 21% Covid आ गया होगा बीच में, या कुछ, अ, ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस था 2008 के अंदर, या 2000 का डॉट कॉम क्राइसिस रहेगा, तो वहां पे बीस एक टका नॉर्मल मार्केट रीजंस की वजह से गिरना पॉसिबल है, लेकिन ये पचास सत्तर टका थोड़ा सा अबनॉर्मल लग रहा है। तो मैंने ये अबनॉर्मल डेटा पॉइंट्स को सिलेक्ट किया, तो देखो 19 अगस्त 1997 को इन्फोसिस 46% गिरा था as compare to previous days price. अब ये सच में गिरा नहीं है, सच में क्या हो गया होगा मालूम है क्या? 19th August must be ex bonus date. I did not say record date, it must be ex bonus date या एक्स स्प्लिट डेट। जब भी कंपनी को बोनस देना होता है या स्प्लिट करना है, राइट शेयर्स करना है, डिविडेंड देना है, कुछ भी करना है, तो उसको एक रिकॉर्ड डेट फिक्स करना होता है। On that date whosoever is a shareholder will be eligible for bonus, right, dividend, etcetera etcetera. तो जिस भी दिन बोनस है, अ, रिकॉर्ड डेट है, record date minus one previous day is a ex bonus date या एक्स डिविडेंड डेट या ex right date, whatever you want to say. Record date अगर 20 अगस्त है तो तुम्हारे डीमैट अकाउंट में शेयर्स होने चाहिए 18 अगस्त को, assuming there is no holiday in between. T plus two system we have in India, now we have implemented T plus one also in some cases. So 20 August is your record date, minus 2 working days is your 18th August. 18th August is a last date to receive bonus. तो अगर आपने 18 अगस्त को शेयर्स खरीदे तो आपके अकाउंट में आएंगे 20 अगस्त को, और 20 अगस्त is a record date, तो आपको बोनस मिल जाएगा। लेकिन 19 अगस्त को आपने शेयर खरीदे तो आपको बोनस नहीं मिलेगा, क्योंकि 19 अगस्त को शेयर खरीदा तो आपको 21 अगस्त को आपके अकाउंट में शेयर्स आ जाएंगे, और रिकॉर्ड डेट थी 20 अगस्त। तो 19 अगस्त को ही शेयर प्राइस गिरता है, ना कि 20 अगस्त। 20 अगस्त क्या था? Record date. 18 अगस्त क्या है? Last cum dividend cum bonus. Cum मतलब इंक्लूडिंग बोनस, इंक्लूडिंग राइट या इंक्लूडिंग dividend, whatever. 18th August is a last come date, 19th is a ex date. अब सच में 19th अगस्त को क्या हुआ था देखना पड़ेगा हमें। 19th अगस्त 1997 को, फिर 8 फरवरी 99 को, 24 जन 2000। अभी क्या है ये डेट्स है। अब इंफोसिस ने कब कब बोनस दिया, कब कब स्प्लिट किया, मुझे मालूम है क्या? नहीं। लेकिन अभी देखो ये तो दिखा रहा, देखो अभी मैं उधर आ गया। 14 अगस्त को, बीच में छुट्टी रहेगा 15 अगस्त का, 14 अगस्त को इंफोसिस था 2193 पे और डायरेक्ट 19 अगस्त को गया 1184 पे। लॉजिकल लगता है क्या? नहीं, ये बोनस वगैरह की वजह से हो गया होगा। तो अब क्या करेंगे बच्चों, हम जाएँगे वापस मनी कंट्रोल पे, और मनी कंट्रोल पे आपको ये बोनस, स्प्लिट, डिविडेंड, इन सारे का इंफॉर्मेशन मिलता है। इसको टेक्निकल लैंग्वेज में बोलते हैं कॉर्पोरेट एक्शन। तो मैं मनी कंट्रोल पे जा रहा हूं। सो मनी कंट्रोल पे जा रहा हूं, बहुत सारा एडवर्टीजमेंट दिखाता है ये लोग, अच्छा है। सो यहां पे मैं सर्च कर रहा हूं इंफोसिस मनी कंट्रोल पे, तो इन्फी मैंने सर्च किया और थोड़ा सा एडवर्टीजमेंट्स को लोड होने दो, प्रॉपर पेज लोड होने दो, अपना इंटरनेट थोड़ा सा फास्ट है। सो इधर नीचे आने का और नीचे आपको कॉर्प एक्शन दिखता है, दिख रहा है क्या corp action? I click on what? Corp action. Corp action के बाद announcement, board meetings, dividend, bonus, split. अभी हम डिविडेंड को नहीं देख रहे, हम किसको देख रहे हैं? बोनस और फिर स्प्लिट। बोनस देखा मैंने तो देखो अलग अलग डेट है। अनाउंसमेंट डेट, हम अपने को अनाउंसमेंट नहीं काम का है, एक्स डेट काम का है। एक्स मतलब एक्सक्लूडिंग, उस दिन से क्या होता है, एक्सक्लूडिंग बोनस शेयर्स ट्रेड होते हैं या एक्सक्लूडिंग राइट ट्रेड होते हैं या एक्सक्लूडिंग डिविडेंड होते हैं। अभी बोनस चल रहा है और उधर रेशो लिखा है। अब ये रेशो थ्री is to one है। जनरली इसका इंटरप्रिटेशन क्या रहता है, 3 bonus shares for every 1 share held. One is to one तो किसी को भी आता है, कुछ भी करो मिस्टेक नहीं होगा ना। 1 शेयर फॉर 1 बोनस और 1 bonus shares for every 1 held. मैं सी मोर पे क्लिक करता हूं, क्यों? और उसके पहले आ गया पूरा हिस्ट्री। देखो 1994 से डेटा आ गया, बट अपने पास क्या है, 94 का डेटा ही नहीं है। बट ठीक है, तभी भी हम दिमाग लगाएँगे। कैसे? मेरे को मालूम है कि इश्यू प्राइस क्या था इंफोसिस का। आईपीओ जब आया था, इनिशियल पब्लिक ऑफर, तो 95 रुपीस में आईपीओ आया था। तो 1994 को उन्होंने बो-, पहला बोनस अनाउंस किया था वन is to one के रेशियो में। उसका रिकॉर्ड डेट था 15 सितंबर। बट तब टी प्लस टू सिस्टम नहीं होगा, तब डीमैट सिस्टम इंडिया में नहीं था। डिपॉजिटरीज एक्ट 1996 में पास हुआ था अपने कंट्री के अंदर। तो उसका रे-, अ, नाइनटीन्थ अगस्त क्या था, एक्स डेट, क्योंकि तब गैप बहुत ज्यादा रहता था पहले। या आप लॉ के सिलेबस में भी आप सीखोगे, register of members is required to be closed for certain number of days. You will learn in law in a management and administration chapter.
सो 18 अगस्त 1990, 18 जून 1997 को उन्होंने बोनस अनाउंस किया था। अरे पब्लिक देखो ये क्या है, दिख रहा है क्या तुमको? 19th अगस्त 1997। What is 19th अगस्त 1997 बच्चों? एक्स बोनस डेट है ये। मतलब उस दिन अगर आपने शेयर खरीदे तो आपको बोनस नहीं मिलेगा, तो उस दिन शेयर की प्राइस क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। क्या रेशो था? वन is to one. देखो पब्लिक अपने एक्सेल शीट में आ जाओ, दिख रहा है क्या एक्सेल शीट में? देखो 19 अगस्त को perfect opening price itself was lower 1200, और 14 अगस्त को क्लोजिंग प्राइस कितना था? 2193। मतलब इमेजिन करो 14 अगस्त को तुम्हारे पास एक शेयर था, 19 अगस्त को उसके बन गए दो, क्योंकि एक के ऊपर एक बोनस मिल गया। तो 14 अगस्त का क्लोजिंग जो है वो तुम्हारा वेल्थ, एक शेयर का वेल्थ अभी स्प्रेड हो जाएगा दो शेयर पे, तो डिवाइड बाय 2 करके लॉजिकली शेयर ओपन होना चाहिए था 1096 पे, but due to other market reasons shares open हो गए कितने पे? 1200 पे ओपन हो गए, और उस दिन का क्लोजिंग उनका आया 1184 पे। That is okay ना। ये क्या था? 2193 के क्लोजिंग के हिसाब से उसका ओपनिंग होना चाहिए था 1096। 1096 से थेराटिकल ओपनिंग प्राइस, थेराटिकली इतने पे ओपनिंग होना चाहिए था, लेकिन ओपनिंग कितने पे हुआ बच्चों? 1200 पे। That's okay, समझा क्या तुमको? अब अगला डेट देखते हैं। अगला डेट क्या? 25 जनवरी 1999 को उन्होंने क्या किया था? बोनस डिक्लेयर किया था, हाँ ना? उसका रिकॉर्ड डेट क्या था? 5 मार्च रिकॉर्ड डेट था, लेकिन एक्स डेट क्या है? 8 फरवरी 1999। चेक करते हैं अपने एक्सेल में, 8 फरवरी 1999 को कुछ हुआ था क्या? देखते हैं हम। 97 में आ गए हम, 99 में जाना है अपने को, जाते हैं 8 फरवरी को, देखते हैं। आहा, देखो 7 फेब को क्लोजिंग कितने पे था? 4975। अगले दिन ओपनिंग कितने पे हुआ? 2600। बोनस का रेशियो क्या था? वन is to one. मतलब लॉजिकली ये जो 4975 था एक शेयर की कीमत, वो स्प्लिट होनी चाहिए दो शेयर्स पे। ओपनिंग होना चाहिए था 2487, लेकिन ओपनिंग हुआ 2600 पे। अदर मार्केट रीजंस हो सकते हैं, और क्लोजिंग होके गया 2370, क्लोजिंग बहुत नीचे गया। क्लोजिंग तक कुछ reasons can be anything. See bonus is not the only reason due to which price changes ना, मार्केट में बाकी रीजंस भी रहते हैं कि नहीं रहते हैं? लेकिन सही निकला कि नहीं अपना आंसर? चलो और देखते हैं। अब कब बोनस हुआ? एक जुलाई, एक जुलाई 2004 को। इतना करने के लिए हम क्या करते हैं, अभी फिल्टर लगाते हैं ना, टॉप वाले जो है ना उनके ऊपर हम क्या करते हैं बच्चों, फिल्टर ही लगा देते ना। फिल्टर में मैंने क्या किया, सिलेक्ट किया ना उनको, और चेक करते हैं अपना गेस। ये तो पहला सही निकला, दूसरा सही निकला, तीसरा देखते हैं।
तीसरा क्या था? 8 फरवरी 99 हो गया ना, 2004 है इसके बाद। अच्छा 2000, ये स्प्लिट हो गया होगा। अभी तक हम बोनस का डेटा देख रहे हैं, स्प्लिट भी हो सकता है ना। अभी स्प्लिट कहां पे देखने को, उधर स्प्लिट का ऑप्शन है, बट स्प्लिट पे जाऊंगा, पहले मैं बोनस कंफर्म कर लेता हूं सबके सब। 1 जुलाई 2004 है क्या आपने इसमें? 1 जुलाई 2004 है नीचे, ये बीच के दो अभी तक कंफर्म, हाँ ये, ये अभी तक कंफर्म नहीं हुआ है, ये भी कंफर्म नहीं हुआ। This might be genuine fall also. Dot com bubble आया था 2000 के अंदर, अब वो फॉल किसकी वजह से हुआ था देखना पड़ेगा। हैव 1 जुलाई 4 क्रॉस वेरीफाई हो गया, क्या हुआ देखो, चौको 6, हाँ ये देखो, ये नहीं, ये नहीं, my mistake, let me remove filter. देखो 1 जुलाई 2004, मजा आएगा। रेशो देखो उधर, रेशो अलग है पहली बार, थ्री इज टू वन, मतलब क्या, एक शेयर जो था तुम्हारे पास तो तुमको 3 बोनस मिलेंगे, टोटल होएगा 4, मतलब एक की वैल्यू 4 पे स्प्रेड हो जाएगी और प्राइस नीचे आएगा। देखो 1 जुलाई को नीचे आना चाहिए प्राइस, 30 जून को प्राइस क्या था, 30 जून को प्राइस था 5522, 5522 जो प्राइस था उसको डिवाइड बाय 4 करना है। ओपनिंग होना चाहिए 1380 पे, ओपनिंग हुआ 1370 पे। That is okay, market forces रहते हैं, समझा क्या तुमको? तो ये भी क्रॉस वेरीफाई होगा 1 जुलाई 2004। फिर वापस देखते हैं अगला क्या है, 2006। इतने बोनस है ना बेचारे ने दिए हुए, तुम्हारा जिंदगी खत्म मतलब खराब करता है। क्या तारीख तरे, 13 जुलाई 2006, 13 जुलाई 2006 ऊपर गया, हाँ हाँ ठीक है ना, 50 टका मैच हो गया कि नहीं बच्चा? चलो आगे, 2 दिसंबर 2014, 2 दिसंबर 2014, 2014। अभी इसको कंट्रोल एफ भी कर सकते हैं हम, बट वो एग्जैक्ट इसमें 2 दिसंबर ना, 2 दिसंबर 2014 देखते हैं एक सेकंड। हाँ परफेक्ट, मैच हुआ कि नहीं? कैसे इक्यावन टका शेयर प्राइस गिर गया। नेक्स्ट 15 जून 2015, 15 जून 2015 बहुत नजदीक है ये, 15 जून 2015 दिखा कि नहीं? 49% डिक्लाइन। अरे वाह, अगला बोनस कब आया? 2018, 4 सितंबर 2018, 4 सितंबर 2018 आया कि नहीं? परफेक्ट। हाँ तो सारे मैच हो गए क्या? नहीं, कुछ येलो कलर हमने किए थे ना उधर, तो मैं क्या करता हूं, मैं यहां पे फिल्टर लगाता हूं। देखो नंबर फिल्टर्स, यहां पे मैं जाता हूं, नया चीज सिखा रहा हूं, नंबर फिल्टर ग्रेटर देन कितना टाइम, 39% टाइप करता हूं, 39% से ज्यादा ओ माइनस, सो माइनस 39% से ज्यादा जहां पे प्राइस डिक्लाइन हुआ है। ओके, मैंने क्या किया था, लेस देन सिलेक्ट किया था क्या? एक सेकंड, एक सेकंड, लेस देन करना पड़ेगा हमें। हाँ, number filters, I love to select less than, माइनस थर्टी नाइन, क्योंकि निगेटिव है ना, less than minus thirty nine. I hope you understand. Mathematically minus seventy four is smaller than minus thirty nine, तो लेस देन सिलेक्ट किया हमने, तो we do make mistakes. So here it is 47%। समझा क्या तुमको? बाकी सब मैच हो गए थे बच्चों। बाकी देखो एक नीचे का तो एक मैच नहीं हुआ क्योंकि अपने पास डेटा ही नहीं है। कितने बोनस आए रे? 1 2 3 4 5 6 7, अपने पास 8 होने चाहिए। इधर कितने हैं? 8 है। काउंट देखो नीचे 8 है, तो एक मैच नहीं हुआ, वो एक क्या रहेगा रे? स्प्लिट रह सकता है, चेक करते अभी। और एक कलर आया था वो नेचुरल फॉल रहेगा क्योंकि वो 26 टके का फॉल था, ठीक है ना, that could be natural fall. अभी क्या करूंगा मैं, स्प्लिट देखूंगा। सो पहले मैं क्या कर रहा हूं, रॉ डेटा ले रहा हूं, उसको वेरीफाई कर रहा हूं। This is what is going to develop a research attitude as compare to watching a readymade output. Readymade output से आपको समझता नहीं क्या कैलकुलेशन बैकएंड पे की है। मैं आपको रेडीमेड आउटपुट भी दिखा सकता था, टाइम लगता है ये तरीके से, लेकिन परफेक्ट होता है। स्प्लिट पे मैं क्लिक किया तो स्प्लिट देखो, अनाउंसमेंट हुआ था 1999 में, लेकिन उसका एक्स स्प्लिट डेट है 24 जनवरी 2000। अब परफेक्ट। तो आपने ये 8 इवेंट्स है बच्चों जहां पर क्या किया है उन्होंने, बोनस किया है और स्प्लिट किया है। सारे के सारे इवेंट अपने परफेक्ट आ गए कि नहीं आ गए? हाँ, एक इवेंट जो कलर का था वो मैच नहीं हुआ ना, कौन सा? अभी कैसे कलर वाला कैसे ढूंढने का मालूम है? इधर जाने का, फिल्टर बाय कलर का ऑप्शन रहता है। मैं कलर सिलेक्ट किया तो आ गया वो 26%, that was a natural fall in the price of the shares. 10 April 2003 को कुछ तो हो गया रहेगा, आइदर कंपनी स्पेसिफिक रीजन रहेगा या मार्केट का रीजन रहेगा, वो ढूंढना पड़ेगा तुमको, समझा क्या तुमको? तो अब मैं फिल्टर निकाल देता हूं, फिल्टर मैंने निकाल दिया, कलर भी मैं निकाल देता हूं सब जगह से, ठीक है। अब अपने पास स्प्लिट है, उस दिन क्या हुआ था, ओल्ड फेस वैल्यू 10 रुपया थी, नई फेस वैल्यू बन गई 5, मतलब एक शेयर के 2 हो गए, जैसे बोनस था तो वैसे ही हाफ हो जाएगा प्राइस, ठीक है। Are you clear with this, this much of data? अब मैं क्या करेगा, मेरे को चाहिए रिकॉर्ड डेट, मेरे को क्या चाहिए, रिकॉर्ड डेट। अब सुनना, रिकॉर्ड डेट नहीं, एक्स डेट चाहिए, ex bonus and ex split. अब डेटा सीक्वेंस में नहीं है, कुछ डेटा बोनस के पेज पे है, कुछ डेटा स्प्लिट के पेज पे। तो मैं डेटा कॉपी करता हूं पहले, बोनस के पेज पे गया मैं वापस, और मैं बोनस हिस्ट्री को क्या कर रहा हूं, कॉपी कर रहा हूं, ठीक है। कंट्रोल सी किया मैंने उसको सिलेक्ट करके, यहां पर आऊंगा एक्सेल के अंदर, अलग शीट बनाऊंगा, ओपन करूंगा, उस शीट में मैं पेस्ट करता हूं, कंट्रोल we, उसका फॉर्मेट में एक्सेल का मैच कर देता हूं और इसको मैं प्लॉट करता हूं और जूम करता हूं थोड़ा सा, तो आपको दिखाई दे, ठीक है। अब ये डेटा मैं थोड़ा सा वापस कौन से सीक्वेंस पे लाना है मुझे इसको, डेट के सीक्वेंस में लाना है, अनाउंसमेंट डेट के सीक्वेंस में लाया क्या मैंने सीक्वेंस में इसको? हाँ, और एक डेटा है अपने पास, कौन सा डेट है? स्प्लिट का। तो ये रेशियो एक्सेल ने टाइम करके लिया है यहां पर, one is to one, three is to one जो था ना, एक्सेल को समझा नहीं, उसको टाइम करके टाइप किया उसको। ऑब्वियसली एक्सेल है ना, वो ह्यूमन बीइंग और उसका फर्क है, वो डेट डेट ले रहा है, जान दो, अपने को रेशियो मालूम है ना। तो अब एक्सेल ने ऐसा नहीं लेना चाहिए, उसके लिए क्या करते हैं, कॉमा करके वन वन ऐसा टाइप करते हैं, या you can type one comma डाल दिया ना तो एक्सेल एज it is लेता है ऐसा, समझा क्या तुमको? वन is to one मैंने ले लिया, यहां पर भी वन is to one था, और यहां पर मुझे क्या करना पड़ेगा, three is to one. Are you clear on this? और यहां पर एक्सेल ने और एक माती खाया है, ये दो हजार एक था मेरे हिसाब से, वो कॉपी करते टाइम पे ये हो गया होगा, ठीक है, बाकी सब ठीक है ना, परफेक्ट। और क्या है, एक चीज मुझे और एक कॉपी करनी है, क्या कॉपी करनी है, स्प्लिट भी कॉपी करना है। मैं स्प्लिट के पेज पे गया मैं, और वहां से भी मुझे डेटा क्या करना है, कॉपी करना है, और यहां पर मैं उसको कॉपी करके रखता हूं नीचे, इस स्प्लिट का डेटा है, और नहीं लिया उसने सही तरीके से, जाने दो, नहीं ले रहा तो हम क्या करेंगे बच्चों, उसको मैन्युअली टाइप करेंगे। तो मैं क्या कर रहा हूं, अनाउंसमेंट डेट अपने लिए काम करें, अपने लिए कौन सा डेट काम था, एक्स डेट। तो मैं इस कॉलम का टाइटल चेंज कर रहा हूं, X date. What was the action? Action was, देखो मैं क्या कर रहा हूं, बोनस। एक्शन क्या था, बोनस। मैं कॉपी पेस्ट कर लिया उसको, how much was a bonus ratio, इसको मैं कॉपी करके यहां पे लेके जा रहा हूं। ये बाकी के कॉलम मेरे कुछ भी काम के नहीं है, उस दिन क्या हो जाएगा, एक्शन हो जाएगा। तो मैं यहां पे सिर्फ लिख रहा हूं रेशो। अब मैं स्प्लिट हुआ था ना परफेक्टली उसको डालता हूं। स्प्लिट का डेट क्या है, चौबीस जनवरी दो हजार। एक्स डेट रिलेवेंट होता है, अनाउंसमेंट डेट पे कुछ नहीं होता, जो भी प्राइस इंक्रीज डिक्रीज होना रहता है वो एक्स डेट पे रहता है। चौबीस जून दो हजार ना, तो इसके बीच में चौबीस जान टू थाउजेंड क्या हुआ, स्प्लिट हुआ। क्या रेशियो में स्प्लिट हुआ था, टू शेयर्स फॉर एवरी, मतलब दो बन जाएंगे, it is not two shares for every one held, एक के दो बन जाएंगे। स्प्लिट का मतलब क्या है, एक के दो। Are you clear on this? Nineteen ninety four से ये हुआ। अब ये समझ गया सबको, ठीक है। अब ये जो शीट था, इस शीट पे जो क्लोज प्राइस है, ये कौन सी प्राइस है, actual traded price. It is not adjusted price, it is not adjusted price. आपको एडजस्टेड प्राइस निकालनी है। Adjusted for what, bonus, adjusted for split. अब इसके दो तरीके होते हैं करने का। अब ये कान ठीक से सुनना पड़ेगा आपको, ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड पार्ट है, और उसके बाद आपको समझ में आएगा कि अगर मैं आपको सेंसेशनलाइज करना था ना, मैं आपको सिर्फ वीडियो में लिखता था दस रुपए के दस करोड़ बन गए, something like that. That is sensation, thumbnail, मोहतरमा।
हवस नहीं, कहां पर जाओ, डिटेल कॉन्सेप्ट के अंदर जाओ। सो, अब मुझे प्राइस एडजस्ट करना है, इसके दो तरीके हैं। जो लेटेस्ट प्राइस है, अभी आज की प्राइस कितनी चल रही है उसकी, 1472, उसको वैसा का वैसा ही रखता हूं मैं, और पुरानी जो प्राइसेस है उनको मैं एडजस्ट करता हूं। उनको क्या करता हूं मैं, एडजस्ट करता हूं। ठीक से सुनना कैसे एडजस्ट करूंगा मैं, ऑब्जर्व करना क्या हो गया। मैं यहां पर सिर्फ लिख रहा हूं, इंफोसिस का आईपीओ का एग्जैक्ट डेट मुझे मालूम नहीं है, लेकिन 1 जून 1993 लिखते हैं। उस टाइम का प्राइस था let's say 95 rupees में इंफोसिस चल रहा था, ठीक है। अब सुनना, ठीक से सुनना, जिसके पास आईपीओ में एक शेयर था इंफोसिस का, उसके पास आज कितने शेयर्स होंगे ये मुझे पहले निकालना है। तो क्या होगा, अज्यूम करो नारायण मूर्ति जी है, उनके पास जो आईपीओ में शेयर्स थे उनके शेयर्स, मेजॉरिटी शेयर्स आज भी रहेंगे, बट वो नंबर ऑफ शेयर्स क्या हो गया होगा, बढ़ गया। अज्यूम करो there is a mister X who bought one share of Infosys in IPO, आज उसके पास कितने शेयर होंगे, ज्यादा शेयर्स होंगे, वो कैलकुलेट करेंगे। और हम क्या करेंगे, 95 की जो कॉस्ट थी उसको let's say assume आज एक शेयर के 250 बन गए, कैलकुलेट करेंगे एक शेयर के कितने बन गए, अज्यूम करो 250, नंबर हम निकालेंगे, एक शेयर के 250 बन गए तो क्या होगा, वो 95 की जो कॉस्ट है उसको 250 के ऊपर आप क्या करो, स्प्रेड करो, पर शेयर कॉस्ट कम हो जाएगी। आज हमने लेक्चर के अंदर वैसा ही एक प्रॉब्लम किया था, पर शेयर कॉस्ट तुम्हारा क्या होता है, कम हो जाता है। This is one way of adjusting. मतलब क्या करने का आपको, जो पुरानी प्राइसेस है उन प्राइसेस को आप क्या करो, एडजस्ट करो, डिवाइड करो, समझा? ये एक तरीका हो गया। दूसरा तरीका होता है पुराने प्राइसेस को वैसे ही रखो, आज की प्राइस को बढ़ाओ। जो टेक्निक अडॉप्ट किया जाता है पहला टेक्निक होता है, दूसरा टेक्निक मैं एक्सप्लेन ही नहीं कर रहा हूं। मैं कौन सा टेक्निक एक्सप्लेन कर रहा हूं, पहला वाला। पहले वाले टेक्निक में क्या होता है, जो एक्चुअल प्राइस था उस टाइम पे उसको ज्यादा क्वांटिटी पे स्प्रेड करो। अब हो जाएंगे आप पागल। देखो यहां पर देखो मैं क्या कर रहा हूं, ओपनिंग शेयर्स, ओपनिंग शेयर्स उस टाइम पे क्या थे, bonus then closing shares, bonus oblique split जो भी था। अब देखो एक शेयर था तुम्हारे पास आईपीओ में खरीदा हुआ, 1994 में जब बोनस आया तो तुमको एक के बदले में कितना बोनस मिला, एक। क्लोजिंग शेयर्स कितने होंगे तुम्हारे, दो बन जाएंगे। फिर यहां पर ओपनिंग कितने रहेंगे, दो। यहां पर मतलब 19 अगस्त 1997 के बोनस के पहले तुम्हारे पास दो हो गए ना, दो के ऊपर तुमको बोनस कितना मिलेगा, दो। तो क्लोजिंग कितने हो जाएंगे, चार हो जाएंगे, हाँ है ना। अब ये फॉर्मूला मैं ऐसे ही कॉपी करता हूं, बाद में चेंज करूंगा ऑब्वियसली, क्यों, रेशियो सेम नहीं ना।
चार के बदले में यहां पर क्या हो गया, पहले चार थे, अब चार के बदले में दो नहीं आएंगे, इक्वल आएंगे ना। अच्छा यहां पर मेरे को फॉर्मूला लिखना था, समझा क्या रे? चार के जगह पे चार आ गए तुमको, हो गए कितने, आठ। आठ की जगह पे हाँ यहां पर क्या हो गया, स्प्लिट हो गया। Now listen, split आठ के सोलह हो गए, बराबर हो गया। क्यों? Two is to one split का मतलब क्या है, एक शेयर के दो बन गए, नॉट एक के बदले में दो। Old face value was ten, new face value was five, तो क्या हो गया बच्चों, एक के दो हो गए ना, तो आठ के कितने हो गए, सोलह, फिर सोलह। आहा, इधर मेजर चेंज है। One share held you got three bonus. So if you had a sixteen you will get forty eight, your closing becomes sixty four, and then बाकी का सब कुछ सेम है। समझा क्या तुमको? फिर सिक्सटी फोर के बदले में सिक्सटी फोर मिल गए, मतलब भाई साहब, ए भाई देख क्या हो गया, तेरे पास अगर एक शेयर था तो उसका कितना हो गया, एक हजार चौबीस बन गया। Do you understand? अगर नाइनटीन नाइंटी फोर में एक था, are you understanding? Nineteen ninety four में तुमने एक, मतलब नाइनटीन नाइंटी फोर में, नाइनटीन नाइंटी थ्री में जब आईपीओ आया था तब तुमने एक शेयर खरीदा, तो एक का कितना बन गया, वन जीरो टू फोर बन गया, है ना। मतलब क्या है, मतलब ये नाइंटी फाइव की जो कॉस्ट है वो आपको स्प्रेड करनी है, not over one share but over one zero two four share. Your cost of acquisition comes down. तो मैं क्या लिखूंगा यहां पर बच्चों, इफेक्टिव क्वांटिटी वन जीरो टू फोर, ये शेयर्स के लिए, हाँ है ना। अब प्रॉब्लम ये है कि वन जीरो टू फोर में एंड तक कॉपी नहीं कर सकता हूं, क्यों? जिसके पास नाइनटीन नाइंटी थ्री में एक शेयर था उसके एक का वन जीरो टू फोर बन गया, है ना। Now that was mister X. Now let's take another mister Y. Mister Y ने शेयर्स खरीदे बट आफ्टर फर्स्ट बोनस। उसने शेयर्स कब खरीदे? After first bonus. समझा क्या? उसने शेयर्स आफ्टर फर्स्ट बोनस खरीदे, मतलब उसका ओपनिंग इधर था, उसके पास दो शेयर थे, उसके दो के एक हजार चौबीस हो गए। Now this is important, वापस वापस बोल रहा हूं। एक दूसरा आदमी है जिसने, पहला आदमी क्या था, उसने आईपीओ में खरीदे, दूसरे आदमी ने कब खरीदे, उन्नीस अगस्त नाइनटीन नाइंटी फोर के बाद, लेकिन उन्नीस अगस्त नाइनटीन नाइंटी सेवन के पहले। तो अगर उसने दो शेयर खरीदे थे उस टाइम पे, उसके दो के कितने बन गए, 1024 आज की तारीख में, इंस्टेड ऑफ दो के 1024, what I want to से, एक के कितने? It will be six hundred, uh, five hundred and twelve. 512 मैं कैसे निकालूंगा? This number, उसको कांस्टेंट रखा मैंने, F4 press करके, F के पहले डॉलर लगाया, 10 के पहले डॉलर लगाया मैंने, divided by this. You know what, what does it mean? 19th अगस्त 1997 के बोनस के पहले अगर किसी के पास एक शेयर था तो उसके एक के 512 बन गए। ये फॉर्मूला मैं नीचे कॉपी करता हूं। इसका मतलब क्या है? 8 फरवरी 1999 के पहले अगर किसी के पास एक था तो एक के 256 बन गए। एंड लाइक this, समझा क्या तुमको? 4 सितंबर 18 के पहले किसी के पास एक था तो एक का सिर्फ 2 ही बन गया। ये किस लिए बताया मैंने? तो आपको क्या करना है, नंबर ऑफ शेयर जो डिवाइड करने ना यहाँ पे, effective quantity, effective quantity will be different for different dates. कितना ब्रेन तुमने अगर ऑब्जर्व किया होगा शुरुआत से अब तक आपका यूटिलाइज हो गया होगा। I know I am putting a pressure on your brain, YouTube पे आपने इतना देखा नहीं होगा, पहली बार सुन रहे होगे शायद। तो मैं क्या कर रहा हूं, इफेक्टिव कॉस्ट पर शेयर कैसे निकालूंगा मैं? 95 डिवाइडेड बाय 1024। अबे साला शिट, इतना कम कॉस्ट है, सिर्फ नौ पै, नौ पैसा भी नहीं, हाँ 9 पैसा। जिसने इंफोसिस का आईपीओ में शेयर खरीदा उसका इफेक्टिव कॉस्ट मात्र 9 पैसा। सेंसेशनल स्टेटमेंट, 9 पैसे का शेयर आज बन गया है 1472। क्या आपने सुनसुनी खबर, सनसनी खबर सुनी है? और सनसनी करना है आपने निगेटिव शेयर कभी सुना है? निगेटिव प्राइस पे खरीदा, कैसे? 9 पैसे में जो खरीदा, डिविडेंड माइनस करके आपकी कॉस्ट निगेटिव हो गई। इतने सालों का डिविडेंड तो मिल गया होगा आपको। ये सिर्फ सनसनी रहती है, एक्चुअल कंटेंट सुनो। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, ये 1024 इफेक्टिव कॉस्ट पर शेयर जो है, मैं इसको क्या कर रहा हूं, नीचे लेके जा रहा हूं। कब तक नीचे लेके जाना है बच्चों मुझे? अगले डेट तक। अगले डेट तक। क्या है अगला डेट? 19 अगस्त 1997। उस डेट को अगर किसी ने खरीदा था तो उसके एक के कितने बन गए? 512 बन गए। हाँ ना? अब एक्सेल का मैं अब एक फॉर्मूला भी है इसके लिए, बट आज पहले लेक्चर में इतना फॉर्मूला वगैरह नहीं सिखा दो, तभी भी थोड़ा सा डिफिकल्ट सिखा रहा हूं, करूंगा। अब मैं क्या कर रहा हूं देखो, ब्रेन चाहिए आपको, एक्सेल का ब्रेन भी डेवलप करना है। 19 अगस्त 1997, इधर मैं कंट्रोल एफ करता हूं उसको, मिल गया मेरे को 19 अगस्त 1997। उस दिन अगर किसी ने खरीदा तो उसकी आज की इफेक्टिव क्वांटिटी रहेगी 512।
हाँ ना, अगले दिन भी किसी ने खरीदा रहेगा, उसकी आज की क्वांटिटी रहेगी 512। अरे yes no yes, okay by the way return तो अभी भी आ सकता है, जस्ट अ सेकेंड। अब देखो तुम पागल हो जाओगे। अगला डेट क्या है? 8 फेब 1999, कंट्रोल एफ आ गया। उसके लिए क्वांटिटी कितनी थी? 256 थी ना रे। नेक्स्ट डेट 24 जान 2000, 128, इफेक्टिव क्वांटिटी टाइप कर रहा हूं मैं, जस्ट लिसन अप केयरफुली। ये आपको आर्टिकलशिप जब करने जाओगे ना तो बहुत फायदा होगा, या जब आर्टिकलशिप कर रहे होगे बहुत सारे फंक्शन आप सीखोगे। बॉस को मत बोलना, बॉस को भी बोलना, बॉस का भी वीडियो शेयर करना। हाँ, इफेक्टिव क्वांटिटी कितने अभी अगला 64 था ना। हाँ, अब क्या है अगला क्वांटिटी? 13 जुलाई, ठीक है, कितना आएगा? 16, ठीक है। Next 8 8, just a second, you will go mad after this what I want to tell you. अभी ये मैं पर्पसली मैन्युअली कर रहा हूं क्योंकि 2 था ना, इधर कितना था? 4 था ना, and here it will be 2। कुछ समझा क्या? जस्ट लिसन, मतलब 4 सितंबर 2018, उस 4 सितंबर 2018 वाज एक्स डेट है ना, उसके पहले तक अगर उस दिन तक, उसके पहले दिन तक किसने खरीदा होगा, एक शेयर का कितना हो गया? 2। Are you clear? अब सुनो, ठीक से सुनना, यहां तक मैंने ये क्वांटिटी कॉलम लिखा है, ठीक है। ऑब्जर्व करो, 1993 को जिसने खरीदा उसका एक शेयर का कितना हो गया? 1024। कब तक? 14 अगस्त 1997 को भी जिसने खरीदा, I hope अगला नहीं, सॉरी इधर तक जाना, 19 अगस्त 1994 तक, नहीं, नहीं, 97, 94 किधर गया, ये डेट किधर गया, एक सेकंड ना, 94 का डेट मैंने नहीं लिया, हाँ एक डेट मिस हो गया, ये डेट सर्च नहीं किया हमने, 19 अगस्त 1994 ये डेट सर्च करने दो। हाँ वो डेट अपने पास, अपने पास डेटा ही नहीं हो, हम्म, ठीक है, इसलिए डेटा मिस हो गया, ठीक है, ठीक है, सुन लो, वो डेट डालना पड़ेगा अपने को कभी। अभी उस टाइम पे प्राइस कितना था एग्जैक्टली मालूम नहीं है अपने को, क्योंकि स्टॉक एक्सचेंज पे डेटा क्यों, 19 अगस्त 1994 के पहले तक जिसने खरीदा उसका एक का 1024 बनेगा, उसके पहले जिसने खरीदा है उसका 19 अगस्त 1994 को जिसने भी खरीदा उसका डबल नहीं हुआ है, समझा के तुम? अब मैं कुछ तो एडजस्टमेंट करूंगा, वेट वेट जस्ट वेट, क्या डेट है उसका? 19 अगस्त 1994। प्राइस कैसे डालूं मैं अभी, कुछ भी फेंकना, फेंकना तो पॉसिबल नहीं है, अज्यूम कर लेते हैं। हम्म, हम्म, हम्म। अपने पास प्राइस ही नहीं है यार, स्टॉक एक्सचेंज पे डेटा अवेलेबल नहीं है। This is the biggest, uh, problem in our country.
Just look at it. हम्म, हम्म, हम्म। क्या करूं? How do I get a data? 1993 से 1995 के बीच में डेटा ही अपने पास नहीं है। ओके, दो मिनट रुकना। 1993 में जिसने खरीदा था उसका एक शेयर कितना हो गया? 1024 हो गया कि नहीं हो गया? 95 रुपीस का जो कॉस्ट है उसका पर शेयर कॉस्ट कितने डिक्लाइन हो गया? 0.09 हो गया। हम्म, ठीक है, सेकंड में 1995 को जिसने खरीदा होगा उसका एक का 512 होगा, बट मुझे वो ब्रेक बीच में रुकना था। 512 एग्जैक्टली इस तारीख को नहीं हुआ है, वो 512 कहीं ऊपर ही चाहिए, है ना। इस तारीख को जिसने खरीदा होगा 2 मई 1995 को, उसका एक शेयर का कितना बन गया? 512। मतलब उस, उसने कितने पे खरीदा होगा? 450 में खरीदा होगा, तो उसका इफेक्टिव कॉस्ट कितना हो गया आज? 87 पैसा। ठीक है क्या? अब देखो ये मुझे यहां तक जाना है। 19 अगस्त 1997 था ना रे, 19 अगस्त 1997 के पहले अगर किसी ने एक शेयर खरीदा तो उसका 512 बन गया, लेकिन अगले दिन से कितना करना है मेरे को? 256 करना है ना, है ना। ठीक है, एक ऊपर का डेटा अपना गलत है, उतना मैं कुछ कर नहीं सकता क्योंकि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के वेबसाइट पे डेटा अवेलेबल। अब देखो मुझे यहां पर क्या चाहिए? यहां पर 512 नहीं चाहिए, यहां पे 256 चाहिए, यहां पे 200, है ना। अब देखो मैं एक्सेल का एक फॉर्मूला लगाने वाला हूं, you will gonna go mad. Is equal to, ऊपर 512 चाहिए, what I, what formula I gave? Is equal to lower figure, is equal to lower figure, मतलब नीचे का जो फिगर है वो कॉपी कर। एक्सेल को मुझे क्या बोला, नीचे जो फिगर है उसको तो क्या कर ले, कॉपी कर। जहां जहां ब्लैंक सेल्स है, जहां जहां ब्लैंक सेल्स है वहां पे नीचे जो दिया गया फिगर है वो कॉपी कर ले। You wanna go mad? देखो मैं क्या कर रहा हूं, यहां से डेटा सिलेक्ट कर रहा हूं, लास्ट के 2 तक आएंगे हम, समझा। और मैं क्या करूंगा, मैंने जितना भी डेटा था उसको सिलेक्ट किया, कहां तक का, यहां तक। मैं प्रेस करूंगा F5। क्या प्रेस किया मैंने? F5। F5 में जाना है स्पेशल, स्पेशल के अंदर सिलेक्ट करना है ब्लैंक। ये थोड़ा हाई लेवल है, ये पार्ट एक्सेल का है, नहीं समझा तो भी चलता है, लेकिन तुम्हारे पास कैपेबिलिटी है। ब्लैंक पे सिलेक्ट किया, अब देखो एक्सेल क्या करता, is equal to सारे के सारे ब्लैंक सेल्स जो थे ना एक्सेल ने वो सिलेक्ट कर लिए, जितने भी ब्लैंक सेल्स थे सिलेक्ट हो गए सबके सब। मुझे क्या फॉर्मूला डालना है, is equal to lower cell, is equal to मैंने किया, is equal to किया, लोअर सेल करना है ना मुझे, I want to do lower cell. अब यहां पर हूं मैं, यहां पर क्या सेल नंबर में हूं, ई फोर में हूं मैं। ई फोर में मुझे क्या फॉर्मूला टाइप करना है, ए, ई, ई फाइव, हाँ ना। और सिर्फ एक चेंज करना है जो सबसे इंपॉर्टेंट है, एंटर नहीं प्रेस करना है, कंट्रोल एंटर प्रेस करना है साथ में। Moment you hit enter, Excel will not understand. Moment you hit control enter, all the cells will be auto populated. I am hitting control enter. Magic is here. उसने एक्सेल ने परफेक्ट क्या किए, 512 कर लिए। देखो, और ये सिलेक्ट नहीं हो गया होगा बीच में कहीं तो। This cells must have been missed. Some cells I had missed in selection in my opinion. तुमने अगर देखा ना, 512, 256, 128, 64, बराबर उसने क्या किया, फिलअप किया। वो जो कुछ सेल्स मैंने सिलेक्शन में शायद वो आ गए क्या सारे? अच्छा, फिर वो दिख रहा था कुछ नहीं सर, वो पॉपुलेट होने के लिए screen, there is a refresh rate of the screen, computer का मेमोरी कम हो गया तो रिफ्रेश रेट है, हो गया। What do you understand? थोड़ा सा डेटा गलत है यहां पर, कहां पर, वहां पर। अब मैं क्या करूंगा, ये फॉर्मूला कॉपी करूंगा and you gonna go mad. देखो यहां पे जीरो आ रहा है, जस्ट वेट, अभी तक रिटर्न पे नहीं आए हैं, दो, दो मिनट में आएंगे रिटर्न पे। 5 सितंबर 18 को जिसने एक शेयर खरीदा उसका एक का एक कीजिए, उसका एक का एक क्यों है? क्योंकि उसके बाद अभी तक कुछ बोनस, लास्ट बोनस कब आया था? 4 सितंबर 2018 को। मैंने वापस बोल रहा हूं, बोनस की वजह से होता क्या है, cost per share comes down. Now important point, income tax में ये पहले नहीं होता था, cost per share was not coming down earlier, but 2022 Nirmala, uh, हाँ, 2022 budget Nirmala madam amended that particular section, due to which now income tax के अंदर भी cost per share comes down due to bonus share for a calculation of capital gains. ये 2022 का अमेंडमेंट है जिसने बहुत बड़ा चेंज किया है। अब मैं यहां पर क्या लिखूंगा, सिर्फ इफेक्टिव क्वांटिटी 1 लिखूंगा, उसका कॉस्ट सेम रहेगा, समझा क्या तुमको? डिविडेंड मैंने कंसिडर नहीं किया है। अब देखो रिटर्न कैलकुलेट करते हैं 2 मिनट के अंदर। Let's assume there is an investor who invested in Infosys a certain amount on a certain date, उसकी आज की वेल्थ हमको निकालनी है। ये क्या है? Effective price. इफेक्टिव कॉस्ट की जगह पे मैं क्या बोलूंगा इधर, इफेक्टिव कॉस्ट की जगह पे मैं बोलता हूं इफेक्टिव। तो जिसने 1993 को इंफोसिस में आईपीओ में खरीदा था उसकी इफेक्टिव प्राइस या इफेक्टिव कॉस्ट सिर्फ 9 पैसे है। वो 9 पैसे आज का बन गया 1472। 9 पैसा has grown to 1472. Looks like a sensation, but don't do sensation. Objective is not sensation. Objective is to calculate return. Return कैसे निकालते हैं बच्चों? एक्सेल का अगला फॉर्मूला, और उसमें 2-3 फॉर्मूला और सिखाऊंगा और तुम पागल होएगा। कोई भी चीज का आपको रिटर्न निकालना है, दो चीजें चाहिए मुझे सिर्फ, डेट, कैश फ्लो।
तुम कोई भी डेट लेना। अब, अब हमने कौन सा डेट लिया था उसका आईपीओ का? फर्स्ट जैन 1993, ठीक है, first June, sorry my mistake, first June 1993। उस दिन का तुमने कैश फ्लो क्या था? कैश फ्लो मतलब तुमने शेयर खरीदा होगा ना, खरीदा होगा तो आउटफ्लो। अब मुझे ढूंढना, मेरे पास उधर शेयर है, मेरे पास प्राइस है, कौन से शीट में? ये शीट में है ना प्राइस, मुझे इस शीट पे लेके आने का उसको, और भाई बाद में डेट ऑटोमेटिकली चेंज करेगा, ऑटोमेटिकली चेंज होना चाहिए। देखो क्या करूंगा मैं, is equal to V lookup, is equal to V lookup. मैं एक्सेल को बोल रहा हूं, hey Excel look this date, that is lookup value, comma table array, table array मतलब ये, ये टेबल के अंदर वो डेटा लेफ्ट में होना चाहिए, लेफ्ट में डेट होनी चाहिए, डेट जो आपको लुकअप करना है वो लेफ्ट में होना चाहिए। लेफ्ट में है क्या? हाँ, उसको सर्च कर ले, कॉलम नंबर 1 2 3 4 5 6, वो दिखाता भी है तुम जैसे सिलेक्ट करते हो। देखो this is now four by six, four rows select किया मैंने, 6 कॉलम सिलेक्ट किया, मैं पूरा सिलेक्ट किया, कितना हो गया 6803 रोज एंड 6 कॉलम्स। मैं एक्सेल को बोल रहा हूं वो जो डेट है वो उस कॉलम टेबल के अंदर लेफ्ट मोस्ट कॉलम में सर्च कर, और सर्च करके तेरे को मिल गया तो सिक्स्थ नंबर जो कॉलम है राइट हैंड साइड का, उसमें जो भी प्राइस है वो उठा के डाल। लेकिन ये रेंज को मैं कांस्टेंट कर रहा हूं, comma six, comma six is which column you want to return, comma zero, वो बराबर उस दिन की प्राइस लेके आएगा। अब मैं यहां पर डेट चेंज करूंगा ना तो भी ऑटोमेटिकली प्राइस लेके आएगा, provided that day was not a holiday. Check करते हैं, माता माता जी नहीं, ये मंदार जी कब पैदा हुआ था तू? 2 जनवरी, हर साल 2 जनवरी को पैदा हुआ था। ईयर 2 जनवरी 2004, मतलब 2 जनवरी 2004 को अगर किसी ने इंफोसिस के शेयर खरीदे थे तो उसकी इफेक्टिव कॉस्ट आज की तारीख में 88 है। Actual price was not 88, actual price was something else. हमने क्या निकाला? बोनस, स्प्लिट सब कुछ कंसीडर करके उसका इफेक्टिव प्राइस निकाला। आज का डेट क्या है? आज का डेट है सेकंड मार्च 2023। आज का प्राइस निकालना है, मुझे सिर्फ फॉर्मूला कॉपी करना है, ऑटोमेटिक आएगा 1472। You change a date, automatically Excel will do everything that you want for you. अब यही चीज को आपको सॉफ्टवेयर के अंदर ऑटोमेट करना है। That is a role that chartered accountant can play. You can automate these things in a software. Engineer cannot do this. Engineer can do coding, but उसको अकाउंटिंग, उसका टैक्स इंप्लीकेशंस, रिपोर्टिंग फॉर्मेट, बहुत सारी चीजें होती है जो आप उसको गाइड कर सकते हो, उसका भी हेल्प लगेगा आपको। हाँ, अब ये आपका आउटफ्लो है, इसको मैं इंटू माइनस वन कर रहा हूं। क्यों? आउटफ्लो है ना, इसलिए मैंने इंटू माइनस वन किया। और नहीं, मैंने इंटू इसको हाँ डिस्प्ले इंटू माइनस वन के, मतलब आउटफ्लो हुआ और ये आज इनफ्लो हुआ। समझा क्या तुमको? अब मुझे क्या करना है, रिटर्न निकालना है। When you have cash flows and dates, you can always calculate rate of return. This is called as a price return. This is not called as total return. Total return is including dividend. This is just a price return. तो मुझे रिटर्न निकालना है। रिटर्न कैसे निकालूंगा मैं? XIRR करके फॉर्मूला है। XIRR values, ये है वैल्यूज, कॉमा डेट, ये है डेट, गेस नहीं दिया मैंने, आ गया रिटर्न। उसको मैं परसेंटेज में किया। तो मतलब इसके बर्थडे पे इसके पप्पा ने जो भी पैसा डाला होगा इंफोसिस में, अगर डाला तो उसका आज के तारीख में रिटर्न कितना है? 15.74%, 78% per annum, per annum for the last almost 19 years. 15% per annum for last 19 years. This is not including dividend. Dividend अगर कंसिडर किया तो रिटर्न डेढ़ से दो टका लगभग बढ़ेगा। That is a dividend yield. अब हम चेक करते हैं जिसने आईपीओ में इन्वेस्ट किया था उसकी हालत। First June 1993, fucking 38.39% per annum since that date till today. 38% is the rate at which Infosys has compounded the wealth. क्योंकि उस टाइम का एक शेयर आज का कितना बन गया है बच्चों? अब देखो थोड़ा सा सेंसेशनलाइजेशन हम भी करते हैं। Let's assume किसी ने क्वांटिटी परचेस किया था 100 शेयर्स का, सिर्फ मात्र 100 share. What was actual price at that time? Price per, okay, what I am saying is quantity purchased on what date? In IPO. In IPO, Infosys के आईपीओ में तुमने कितने शेयर्स खरीदे? 100। 100 शेयर्स खरीदे। What was the price per share? IPO के अंदर प्राइस पर शेयर था 95। What was your investment? Investment was equal to this into this. What are number of shares today? Number of shares today will be 100 into 1024, क्योंकि एक शेयर उस टाइम का बोनस वगैरह कंसीडर करके हमने पूरा स्टेटमेंट डाल दिया उसका। एक का कितना हो गया 1994 का, ये बोनस आने के बाद, ये बोनस आने के पहले 1 था, 1 के 2 हो गए। अरे ऐसा सब कुछ आपको स्टेटमेंट समझा ना, 1024 हो गए। You want go mad? Number of shares today are 100 shares बन गए 1,02,400। What is the price today?
Price today is equal to 1472. What is the wealth today? Wealth today is equal to this into this. अगर मैं इसको प्रॉपर नंबर्स के फॉर्मेट में डाल दूं बच्चों, 15 करोड़ 7 लाख 43,040, 9500 का ये हो गया। ये है, ये था आपके वीडियो का थंबनेल, जो आपने देख के ये वीडियो देखने आए, यहां तक आए होगे तो कॉन्ग्रेचुलेशंस। साढ़े नौ हजार has turned out to be 15 crore 7 lakh 43,040. Rate of return आप इसके हिसाब से भी निकालोगे तो वही आएगा आंसर। कैसे? कैश फ्लो इधर आप टाइप करो 9500 और आज की वेल्थ है इतनी, और उसके हिसाब से भी आप एक्सआईआरआर निकालोगे तो भी आंसर वही आएगा। ओ, सॉरी, फॉर्मूला में डेट मुझे यहां पे लेके जाना पड़ेगा ना, आंसर वही आएगा 38.39% मतलब your wealth Infosys has compounded since the IPO date till today. Now it is very difficult to some for somebody to hold the shares for such a longer time. Objective was not to sensationalize. Objective is obviously there are very, very few investors who have held it for such a long period of time. Objective was to tell you how do you do the calculations. मैंने पूरे कैलकुलेशंस आपको अभी तक एक्सप्लेन नहीं किए। इसके बाद इसके ऊपर का डिविडेंड का कैलकुलेशन कैसे होगा, अलग-अलग डेट पे परचेस किया है तो क्या होगा। You might not have invested only once, you might have invested on multiple dates. Multiple dates पे आपने इन्वेस्ट किया तो आपको क्या करना है, यहां पर देखो, वो तो मैं एक्सप्लेन कर सकता हूं आराम से। आपने अलग-अलग डेट पे इन्वेस्ट किया था, डेट कैश फ्लो एक एक शेयर के हिसाब से करते डेट। Let's say आप इतने, अ, सिंसियर हो कि आप हर साल अलग-अलग डेट्स पे आपने इन्फोसिस में पैसा इन्वेस्ट किया, तो let's say अपने पास दो हजार नाइनटीन नाइनटी फोर से डेटा है ना अपने पास, 90 डेटा कब से है, 95 से सिंसियर डेटा, तो let's assume 1996 से, सिक्स्थ मई 1996। अब डेट इधर आंसर चाहिए तो क्या करेंगे हम, ये फॉर्मूला सिर्फ क्या करेंगे, कॉपी करेंगे, ऑटोमेटिक आ जाएगा आंसर। उस दिन माइनस क्यों आ रहा है, आउटफ्लो, मैंने इंटू माइनस वन किया ना, तुमने शेयर खरीदा तो इसलिए आउटफ्लो जा रहा है, share price was not negative. और ये इफेक्टिव कॉस्ट है, तुमको शेयर एक आज सच में एक रुपए को नहीं मिला शेयर उस टाइम पे, उस टाइम पे तुमने शेयर का प्राइस पे किया, लेकिन उसकी, उसको आप अगर स्प्रेड करोगे मोर क्वांटिटी पे, आपकी कॉस्ट क्या हो जाती है, कम हो जाती है। फिर आपने 10 सितंबर 1998 को खरीदे, कुछ ऐसे कुछ भी डेट डाल देते हैं, फिर आपने खरीदे 2 अक्टूबर डाल के देखता हूं, देखो आएगा नहीं आंसर, क्यों, हॉलिडे रहेगा, गांधी जयंती। सो मैं यहां पर डाल देता हूं 4 अक्टूबर 1999।
आएगा। ऐसे आपने अलग-अलग डेट पे इन्वेस्ट किए, ऐसे आपको जो डेट चाहिए वो ले लो छुट्टी छोड़ के। और आज का डेट मैं टाइप करता हूं यहाँ पे सेकंड मार्च 23 और फॉर्मूला लेता हूं, वो आ गया 1472। इसको इंटू माइनस वन नहीं करता हूं क्योंकि आज का इनफ्लो है, आज आप बेच रहे हो। Let's say you are selling those shares today, this are outflow and this are the inflows. अब मुझे रिटर्न निकालना है, कैसे निकालूंगा मैं return? Return is equal to X I R R values comma date, guess नहीं दिया मैंने, उसका रिटर्न तेरह टका हो गया। अब depending on the dates you check, returns might be lower, but आप लॉन्ग टर्म के रिटर्न देखोगे ना, दस साल के ऊपर का इन्वेस्टमेंट पीरियड कंसीडर करोगे, कहीं पे भी नेगेटिव नहीं आएगा। शॉर्ट टर्म का आप रिसेंट पीरियड का देखोगे, you might get a negative returns. The point was there is so many things to learn in the course. ये आपके इंटरमीडिएट के इन्वेस्टमेंट अकाउंट चैप्टर में था ये सब कुछ। इसमें से मैंने चैप्टर के अंदर थोड़ा सा ब्रीफ में बोला था, बच्चे सुनते नहीं, इसलिए ये यूट्यूब चैनल शुरू किया। तो आप ये बाकी बच्चों तक स्प्रेड करिए। I hope you liked it. There are more details you can explore on your own. Thank you.